जो मुद्दा है ये रसाना बहु चर्चित कांड रसाना कांड पे आज जमू बिश्मी ड्रामन सभा ने आज बड़ी देर बाद हमने एक स्टैंड लिया है इस पे और आज सबसे पहले तो आभी सभी बंदूओं का बहुत तहे दिल से धन्यवाद की इतने छोटे समय में साजिश के तहद ये फसाया गया है और डाई साल से आज इस मामले में कोई भी गौवर्मेंट ने भी किसी ने भी संग्यान नहीं लिया है इस मामले में हम अपने हिंदू बाईयों का आप सबके माद्यम से पूरे जम्मू बश्मीर के लोगों को जगाना भी चाते हैं और साना भी चाते हैं कि क्यूं लोगों को अभी एक अनकॉंस्टिकूशन तरीके से उनको अभी भी जेल के अंदर रखा गया है आज तक क्यूं उस पर कोई सुनमाई नहीं हुए और इस सबा का पूरा विस्तार में मेरे भाई सबा के महामंद्री किरन शर्मा जी आपको है और मैं अतुल जी का भी धन्यवाद करता हूं कि अभी हमने एक हफ्ता पहले ही वहां विजिट किया था रसाना में और पूरा विवरान को दिया और इन्होंने एक मीटिंग गर कर इस बात को लेकर बड़ी अपनी गंबेरता जताई और हमारी जम्मू कश्मीर ब्रामन अपना पूरा समर्थन इस मुद्दे पर दिया है और जैसा कि आप सब जानते हैं जम्मू एक राष्ट्रवादी लोगों का गड़ है और 2018 में इन राष्ट्रवादी लोगों पर जो एक अगहात किया गया और जो देवस्थान में भी उसको इन्वाल्व किया गया तो हमार लिए सबसे बड़ी वो एक आप कह सकते हैं कि शती थी उस वक्त के बहुत सारे लोगों ने इस पर बहुत बड़ी मूवमेंट करी अपना पूरा जोर लगाया लेकिन कुछ राजनितिक कारणों से इस पर जो है कोई सीबिया इंक्वारी नहीं हो सकी तो सबसे पहले पर सीबिया इंक्वारी करवाएं ताकि दूद का दूद और पानी का पानी हो सके क्योंकि आपने देखा होगा कि उस वक्त की जिहादी माइंसेट महभूबा मुस्ती जो उस वक्ती कोलिशन गवर्मेंट की सीम थी उसने किस तरीके से इस केस को एक तरफा कर दिया उसकी ज जब यह चंदीगड में मामला पहुंचा पंजाब और हर्याना हाई कोर्ट में तो वहां पर सबसे पहले जो ऑर्डर पास होता है कि वह कहते हैं कि जो एसाइटी टीम है इस पर जो है वह फाईयार लगाई जाए लेकिन विदमना है कि आज तक उन एसाइटी मेंबर्स पर राजितिक कारणों की वज़ा से एफ आईयार नहीं लग पाई तो क्योंकि आज की डेट में सेंटल गवर्मेंट का सीधा रूल हो रहा है एलजी गवर्मेंट द्वारा तो मैं सेंटल गवर्मेंट से गुहार करता हूं हमारी पूरी ब्रामन सबा जम्मू के लोग जो एग उस शाजिस को शडेंदर जोने रचा था वो लोग बाहर घूम रहे हैं और जो इनोशेंट लोग थे जो सेवादार लोग थे जो कंजत पूझने वाले लोग थे उनको आपने जेलों में रखा हुआ है और अगर आप देखें तो कोविड के बाद से कोई जादा सुनवाई नहीं हुई कोड की ठंडे बस्ते बेच चल गई हैं तो हमारी यही दिमांड है कि यह जो रसाना कांड है इस पर एक सीबिया इंक्वारी हो और आपको पता है कि आपी मीडिया बंदूं की वज़ा से विशाल जगोत्रा जो एटीम से मुसफ़र नगर पे पैसे निकालता हुआ पाया गया था सिर्फ उसी को छोड़ा गया इसकी चार शीप में उसके खिलाफी बहुत कुछ लिखा हुआ था तो यह अपने आप में दिखाता है कि वह जो चार शीप में बातें लिखी गई वह मनगरत कहानी थी एक श्रेंट के कारण महभुबा मुफ्ती का वह एंटी नेशनल एंटी सोशल एंटी हिंदू एक्टिविटिस को होने ही नहीं दिया उन्होंने वहाँ पर गर्दी लोगों को बसाने की कोशिश करी क्योंकि वह भी ट्राइबल है क्योंकि गुजर बकरवाल आपको पता है कि यह कहीं बैठते तो जगा मल लेते हैं और सरका कि अग्षिश के तरह फसा दिया गया तो यह बातें जो हैं हम इस पर कहते हैं कि यह जांच हो ताकि आशिफा के साथ भी जो है वो नियाए हो सके क्योंकि वह छोटी सी बेटी आपको पता है हमारे सनातन में हम हर एक आपको कंजग मानते हैं तो हम यह भी चाहते हैं कि उसक पानी का पानी हो सकते नहीं तो जम्मु के लोग आने वाली उख्शन में फिर बाइकॉट कर सकते हैं। अगर इसमें हमें न्याय नहीं मिला तो क्योंकि अगर आप हमारे देशस्थानों को टार्गेट करेंगे, हमारे साथ नयाय नहीं करेंगे, और फिर हम कहां जाएंगे तो इसलिए हाथ जोड़ के ये विंती है हमारे जो बड़े-बड़े लीडरान है हमारे जो दिल्ली सरकार में जो लोग बैठे हैं हमारी उन्से गुजारिश है कि हम जम्मू के लोग सिर्फ इतना चाहते हैं कि CBI Inquiry हो धन्यवाद